Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number one, two and three. Okay, तो तीनों जो है सिंपल क्वेश्चंस हैं, बट थोड़ा सा कंसेप्ट है, आप यदि शुरुआत कर रहे हैं तो समझ आएंगे। चलिए सॉल्व करते हैं। Find the volume in cubic metre. आपको जो है वॉल्यूम फाइंड करना है, लेकिन cubic metre फाइंड करना है of each of the cuboids whose dimensions are. तो इन तीन क्यूबाइड्स दिए हुए हैं जिसका डायमेंशन दिया हुआ है length, breadth and height. Okay, तो करना क्या है सिंपल, यहाँ पर केवल मल्टीप्लाई तो करना है, है कि नहीं। तो पहले का सॉल्व करते हैं। फर्स्ट हमें निकालना है क्या, volume of the cuboid. Okay, तो जो दिया हुआ है लेंथ, ब्रेथ और हाइट को मल्टीप्लाई कर देंगे, length into breadth into height. लेकिन एक बात याद रहे, लेंथ, ब्रेथ और हाइट जो है तीनों जो है मीटर में लेंगे, तभी तो आएगा cubic metre में। तो वॉल्यूम निकालना है cubic metre में, तो आपको लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों क्या लेना चाहिए, मीटर में लेना होगा। तो यहाँ पर देखिए 12 metre and 10 metre and 4.5 metre, तीनों जो है मीटर में ही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देंगे। Means 12 multiplied by 10 multiplied by 4.5, ठीक है, सारे मीटर्स में है, और हम ये मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, 12 केवल इतना मल्टीप्लाई करिए पहले, तो डेसिमल जो है हट जाएगा, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो और मिल जाएगा 12 इंटू फोर्टी फाइव, और ट्वेल्व फाइव क्या होता है, सिक्सटी होता है, सिक्सटी का जीरो हो गया, six carry over and four, twelve four जा forty eight, forty eight and six, forty eight and six, fifty, fifty what fifty four, तो फाइव हंड्रेड फोर्टी मीटर क्यूब आ गया। ठीक है, तो हमने निकाल लिया ये मीटर क्यूब में वॉल्यूम। तो ये पहले का आंसर है। सेकंड करते हैं। सेकंड में निकालना क्या है आपको, volume of, volume of the cuboid. लेकिन आपको ध्यान रहे कि ये निकालना है मीटर क्यूब में, तो length into breadth into height यहां भी करेंगे, लेकिन लेंथ, ब्रेथ और हाइट का यूनिट क्या होना चाहिए, मीटर में। तो यहां पर देख रहे हैं ये भी मीटर में दिया हुआ है, ये भी मीटर में दिया हुआ है, लेकिन ये मीटर में नहीं सेंटीमीटर में है। तो यहां पर क्या करेंगे अब, तो आपको पता है कि जो यूनिट्स हैं वो इस तरीके से होते हैं, किलोमीटर, उसके बाद क्या आता है हेक्टोमीटर, उसके बाद क्या, उसके बाद क्या आता है डेकामीटर, और सारे के सारे जो है टेन टाइम्स लोअर होते हैं, टेन टाइम्स लेस होते हैं बस। ओके, डेकामीटर के बाद क्या आता है, मीटर आएगा, उसके बाद से डेसीमीटर आएगा, उसके बाद से सेंटीमीटर आएगा, उसके बाद से मिलीमीटर आएगा। ये सीक्वेंस आप यदि याद रखेंगे तो बड़ी आसान रहेगा कन्वर्ट करने में। तो अब यहाँ पर समझिएगा, लेंथ तो यहाँ पर फोर मीटर दिया हुआ है, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे इंटू, यहाँ पर फोर मीटर लिखते हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखते हैं four metre multiplied by breadth क्या है टू पॉइंट फाइव मीटर, यहाँ पर टू पॉइंट फाइव मीटर, तो ब्रेथ हो गया आपका सेकंड वाले क्यूबाइड का two point five metre multiplied by fifty centimetre. तो फिफ्टी सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले मीटर में, तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर, यहाँ जो मैंने बनाया सीक्वेंस, इसमें हमें करना है क्या, सेंटीमीटर से करना है मीटर में, राइट। तो सेंटीमीटर से मीटर में करना है तो दो बार जंप कर रहे हैं, एक बार यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, दो बार जंप कर रहे हैं, ऊपर की तरफ जा रहे हैं। तो हमें याद रखना है कि जब ऊपर की तरफ जाएंगे तो डिवाइड करेंगे टेन से, तो जितनी बार जंप करेंगे उतनी बार डिवाइड करेंगे टेन से, मीन्स एक बार, दो बार, दो बार डिवाइड करना पड़ रहा है, दो बार जंप करना पड़ रहा है सेंटीमीटर से मीटर में जाने के बाद, जाने के लिए, तो क्या करना पड़ेगा, टेन से नहीं बल्कि हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा किसको, जो भी नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। मीन्स हम लिख सकते हैं फिफ्टी को यदि हम डिवाइड कर दें हंड्रेड से तो ये कन्वर्ट हो जाएगा मीटर में, ठीक है। मतलब कि फिफ्टी सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा फिफ्टी अपान हंड्रेड मीटर। इसी बात को हम यहाँ लिख देंगे और सॉल्व कर लेंगे, यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आंसर हो जाएगा। तो कैसे करेंगे यहाँ पे, देखिए जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, फिर फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ओके, और टू वन जा टू, और ये टू फोर जा, सॉरी टू टू जा फोर, मल्टीप्लाई कर लेंगे तो two point five multiply by two क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, फाइव होता ही है, फाइव मीटर क्यूब। तो this is your second volume of cuboid. अब आते हैं थर्ड क्यूबाइड का वॉल्यूम निकालते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ, ओके फिर से लिख लेते हैं, क्या दिक्कत है, तो लिख लेते हैं यहाँ पर volume of, volume of the cuboid. तो यहाँ पर वॉल्यूम क्या आएगा, वैसे ही करना पड़ेगा, length into breadth into height. लेकिन लेंथ क्या लेंगे यहाँ पर, यहाँ लेंगे ten metre, okay, into twenty five decimetre दिया हुआ है। तो अब डेसीमीटर को कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले किसमें, मीटर में। तो यहाँ पर देखिए कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर है डेसीमीटर और डेसीमीटर आपका यहाँ है ये वाला, और कन्वर्ट करना है इसको मीटर में, ठीक है। तो कितनी बार जंप कर रहे हैं, ऊपर की तरफ जा रहे हैं एक बार जंप करके, मतलब टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर लिख देना है केवल ट्वेंटी फाइव अपान टेन, और डेसीमीटर को आप लिख सकते हैं मीटर, राइट। और हाइट कितना है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है। तो आप पढ़े, यहाँ पर मैंने दिखाई दिया है कैसे करना होता है मीटर में चेंज, जब सेंटीमीटर में दिया रहता है तो क्या करते हैं, ट्वेंटी फाइव में डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से। तो ये अब हो गया हमारा सब मीटर में। सॉल्व कर लेते हैं, देखिए टेन से टेन कैंसिल हो गया, और ट्वेंटी फाइव फोर जा होता है हंड्रेड, और ट्वेंटी ये अब बचा हुआ क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव ऊपर बचेगा, ट्वेंटी फाइव अपान, और नीचे बचेगा फोर, ठीक है। इतना मीटर क्यूब हो गया। लेकिन हम यहाँ से फोर से डिवाइड कर देंगे, फोर से डिवाइड करेंगे क्या मिलेगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फाइव, सॉरी फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर पॉइंट वन बचा, टेन हो गया, तो फोर टू जा एट, फिर कितना बचा टू बचा, फिर डेसिमल बढ़ा ही है, जीरो हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, मीन्स मिल गया हमें six point two five metre cube. This is the volume of third one. तो ये आपके हैं आंसर्स, ये आपका पहला आंसर, ये आपका दूसरा आंसर और ये आपका तीसरा आंसर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। ओके, क्वेश्चन नंबर टू आपका क्या बोल रहा है, देखिए ध्यान से यहाँ पर करें कि find the volume in cubic decimetre. अब निकालना है वॉल्यूम किसमें, cubic decimeter में, of each of the cubes whose side is. तो यहाँ पर क्यूब का निकालना है वॉल्यूम, जिसका साइड दिया हुआ है 1.5 मीटर, यहाँ पर, यहाँ पर 75 सेंटीमीटर और यहाँ पर 2 डेसीमीटर 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम कैसे निकालेंगे, तो पहले निकाल लेते हैं फर्स्ट वाले का सॉल्यूशन फर्स्ट। ओके, तो लिख लेंगे यहाँ पर volume of, volume of the cube. तो हम वॉल्यूम का भी जानते हैं कैसे निकालते हैं वॉल्यूम, क्या करते हैं, साइड का क्यूब कर देते हैं, राइट। तो यहाँ पर साइड दिया हुआ है, हुज साइड इज 1.5 मीटर। तो पहले वाले केस में क्या दिया है, 1.5 मीटर। हमें निकालना किसमें है, डेसीमीटर में, याद रखिए डेसीमीटर में। तो मैंने जो पहले बताया कि किलोमीटर, हेक्टोमीटर, याद कर लीजिए, किलोमीटर, हेक्टोमीटर, उसके बाद डेकामीटर, डीएम, उसके बाद मीटर, उसके बाद डेसीमीटर, उसके बाद सेंटीमीटर, उसके बाद मिलीमीटर। ये सीक्वेंस याद रखेंगे तो आपको 1.5 मीटर को चेंज करना है किसमें, डेसीमीटर में। तो मीटर को चेंज करना है डेसीमीटर में, मतलब नीचे आ रहे हैं, नीचे आने का मतलब कि मल्टीप्लाई करेंगे, मीन्स 1.5 इंटू 10 कर सकते हैं, और इस पूरे को लिख सकते हैं मीटर, और इसी का क्या करना है, क्यूब करना है, है कि नहीं। देखिए 1.5 में हमने 10 से मल्टीप्लाई कर दिया तो मीटर में कन्वर्ट हो गया, या सॉरी डेसीमीटर में कन्वर्ट हो गया, ये हमने गलत लिख दिया, सॉरी, ये जो है डेसीमीटर में हो गया ना कन्वर्ट, और इसका होल क्यूब करना है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए 10 से मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा 15 डेसीमीटर का, 15 डेसीमीटर का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। 15 का क्यूब क्या होता है, 15 15 जो होता है 225, और 225 में मल्टीप्लाई कर देंगे 15 से, 15 फोर जा, 15 फोर जा हो जाएगा 20, सॉरी 15 फाइव जा सेवेंटी सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का 5, और 15 टू जा 30, 30 एंड 7, 37 का 7, 3 कैरी ओवर, 15 टू जा 30, 30 एंड 3, 33, 3375 decimetre cube. This is your first answer, ठीक है। अब करते हैं सेकेंड। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं पहले इसको, और ठीक है, तो volume of second cube, volume of the cube is क्या हो जाएगा। अब सेकंड वाले में दिया 75 सेंटीमीटर दे दिया है, तो सेंटीमीटर में जब दिया हुआ है तो हमको कन्वर्ट करना है किसमें, डेसीमीटर में। क्यों करना है, क्योंकि डेसीमीटर में निकालना ही है यहाँ पर वॉल्यूम। तो हमें क्या करना पड़ेगा, 75 में देखिए ऊपर जा रहे हैं हम, है ना, सेंटीमीटर से ऊपर जा रहे हैं ना, सेंटीमीटर से यदि डेसीमीटर में कन्वर्ट करना है तो एक पोजीशन ऊपर जा रहे हैं, इसका मतलब कि हमें 10 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जो भी दिया हुआ है 75 दिया हुआ है तो हम लिख सकते हैं इसको 75 अपान 10 मीटर का क्या करेंगे, क्यूब कर देंगे।
ठीक है, अरे सॉरी मीटर कर रहा हूँ, ये डेसीमीटर, डेसीमीटर में होगा ना, टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या करेंगे, डेसीमीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं हम यहाँ पे। ओके, तो अब यहाँ पर क्यूब करना है इसको, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ऐसे लिख लेते हैं seventy five upon ten D M multiplied by seventy five upon ten D M divide by ten D M, ठीक है। अब यहाँ पे कटेगा कैसे, फाइव टू जा टेन, फाइव से हो जाएगा यहाँ पर फाइव वन जा फाइव, फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर कटेगा टू, फिर यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पे आ जाएगा टू और यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन। तो अब ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो हम जानते हैं कितना आएगा, फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, ऊपर मल्टीप्लाई किया था हमने ना यहाँ पर, तो आया है इतना, तो यहीं पे लिख लेंगे three thousand three hundred seventy five, लेकिन होल अपन क्या नीचे रहेगा, टू टू जा फोर टू जा एट, टू टू जा फोर टू जा एट, मतलब कि यहाँ पे हो जाएगा एट, क्या हो जाएगा decimeter Cube, लेकिन यहाँ एट से डिवाइड करना पड़ेगा तो डेसिमल में डिवाइड करके निकाल लेते हैं। तो एट से यदि डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा एट वन जा, एट फोर जा थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू हो जाएगा, और थर्टी थ्री में से एक बचा तो वो ये यहाँ मिल करके वन सेवनटीन हो गया, ठीक है। ये पूरा मिलकर कितना हो गया, ये सेवनटीन हो गया, तो एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, एट टू जा सिक्सटीन हो गया, एक बचा फिर से, और एक बचा तो वो एक मिल करके यहाँ पर फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन हो गया तो एट टू जा नहीं जा पाएगा, एट वन जा एट ही ले जाना पड़ेगा, तो एट बार एक बार ले जाएंगे तो बचेगा सेवन, और सेवन जो बचेगा तो अब यहाँ पर डेसिमल बढ़ा देंगे, अभी हो जाएगा सेवेंटी, तो एट से करेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, एट एट जा सिक्सटी फोर हो जाएगा, कितना बचेगा सिक्सटी बचेगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो कितना बचेगा सिक्स बचेगा, तो सिक्सटी फिर से हो जाएगा अब यहाँ पे, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स होगा, अब बचेगा फोर, फिर फोर्टी हो जाएगा, फिर एट फाइव जा फोर्टी, अब यहाँ पे इतना आ जाएगा, इतना decimeter Cube, राइट। तो हमने निकाल लिया यहाँ पर इतना decimeter Cube होगा सेकेंड वॉल्यूम का, सेकेंड क्यूब का वॉल्यूम। वैसे ही थर्ड का हम निकालेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा volume of the cube equal to हो जाएगा, देखिए टू डेसीमीटर दिया हुआ है और फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो पहले इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं केवल डेसीमीटर में। तो डेसीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, टू डेसीमीटर तो पहले ही दिया हुआ है ये वाला, फाइव सेंटीमीटर को केवल हमें डेसीमीटर में करना है, तो टू डेसीमीटर में हम ऐड कर देंगे कितना, फाइव सेंटीमीटर। तो फाइव सेंटीमीटर को पहले डेसीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर सेंटीमीटर से डेसीमीटर करना है, राइट, एक पोजीशन ऊपर जाना है, ठीक है। इसका मतलब कि टेन से बस डिवाइड कर दीजिए सेंटीमीटर वाले में, तो यहाँ पर हो जाएगा one upon sorry five upon ten, यहाँ पे हो जाएगा फाइव अपान टेन डेसीमीटर है कि नहीं। सेंटीमीटर को हमने कन्वर्ट कर लिया डेसीमीटर में, तो ये पूरा हो गया साइड। साइड का लेंथ का क्या करते हैं, क्यूब करते हैं ना, तो हमारा आ जाएगा अब यहाँ पे वॉल्यूम। तो इसको ऐड करते हैं, फाइव वन जा फाइव हो जाएगा, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, मतलब वन अपॉइंट टू ऐड करना है, मतलब टू डेसीमीटर में ऐड करना है जीरो पॉइंट फाइव डेसीमीटर का क्यूब, ठीक है। मीन्स ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, मतलब ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव डेसीमीटर का क्यूब, ठीक है। तो 2.5 डेसीमीटर का क्यूब करेंगे तो 2.5 का तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आता है क्या, और दो बार करेंगे यदि 25 का 25 में तो मिलता है 625, और 625 में यदि 25 से फिर से करेंगे तो क्या मिलेगा, ट्वेंटी फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, two carry over, sorry twelve carry over, twelve carry over हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी हो जाएगा, फिफ्टी सिक्सटी सेवन सिक्सटी टू का टू हो जाएगा, सिक्स कैरी ओवर, ट्वेंटी फाइव सिक्स जा one fifty, one fifty and one fifty six, one hundred fifty six means इसका आ जाएगा one hundred fifty six two five. और देखिए डेसिमल यहाँ पर तीन पोजीशन जाएगा, तो यहाँ पे वन टू एंड थ्री मीन्स यहाँ पर डेसिमल लगेगा, इतना डेसीमीटर क्यूब हो जाएगा ये। मतलब इसको लिख सकते हैं हम इस तरीके से fifteen point six two five decimetre cube. तो ये होगा आपका थर्ड वाले का आंसर। यहाँ पर मैंने किया क्या है, केवल मैंने क्या किया है ना, 2.5 को तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया हूँ। तो two point five, two point five एक बार करेंगे तो मिलेगा आपको 6.25। अब जो है 6.25 को मल्टीप्लाई कर देंगे यदि हम 2.5 से, तो मिल जाएगा 15.625। बस यही किया हूँ मैं। तो ये दोनों आप कर लीजिएगा, आपको आ जाएगा। तो ये हो गया सेकेंड का आंसर, ये आपका थर्ड आंसर है, ये आपका है सेकेंड आंसर और ये आपका फर्स्ट आंसर यहाँ पर, ठीक है। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे और last question of this video. ये क्या कर रहा है कि how much clay is dug out in digging a well measuring three metre by two metre by five metre. तो अब यहाँ पर बहुत सिंपल है। अब ये बताइए, यदि किसी वेल को, किसी कुएं को, कोई कुआँ है और उसको आप खोद रहे हैं, ठीक है, और उसका डायमेंशन दिया हुआ है कि थ्री मीटर, टू मीटर और फाइव मीटर, इस तरह का डायमेंशन है। मीन्स थ्री मीटर लंबाई है, ब्रेथ जो है टू मीटर का है और फाइव मीटर क्या है, हाइट है, इतनी गहराई है, इतना डेप्थ है। तो उसमें से कितना क्ले जो है हम डग आउट करेंगे, कितना खोदेंगे उस वेल में से। तो देखिए जितना भी आप क्ले उसमें से खोद कर निकालेंगे वो उतना ही होगा जितना उस वेल का वॉल्यूम होगा। तो मतलब केवल आपको वॉल्यूम निकाल लेना है, वही अमाउंट जो है क्ले का होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि amount of clay डग्ड आउट, ठीक है, जो बाहर निकालेंगे, is equal to volume of the well. Well का जो वॉल्यूम होगा उसी के बराबर होगा। और वेल का वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, length into breadth into height, multiply कर लीजिए, तो three multiplied by two multiplied by five, तीनों का यूनिट सेम है इसलिए डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री सिक्स हो जाएगा, सिक्स फाइव थर्टी हो जाएगा, मतलब कि thirty metre cube. This is your answer. Okay, तो बहुत आसान है, आपको बस यहाँ पर पूछा है डायरेक्टली कि कितना जो है क्ले, मतलब मिट्टी जो है खोद कर निकाली जाएगी, तो जो अमाउंट होगा उसका वो बराबर होगा वॉल्यूम ऑफ द वेल के, मतलब वेल का जितना वॉल्यूम होगा उतना ही तो मिट्टी निकालेंगे बाहर, है कि नहीं, उससे ज़्यादा मतलब मिट्टी बाहर नहीं निकाल सकते, जितना वॉल्यूम है उतना ही निकलेगा। तो उसी का वॉल्यूम निकालने के लिए मल्टीप्लाई कर देंगे इसी डायमेंशन से, लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट, तो हमारा आ गया thirty metre cube. This is your answer. तो thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन साथ।